पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंट्मेंट बुक करें, वो भी पेशिंट फीडबाक देखते हुए, आज ही ओलाडॉक अप डॉइंट्मेंट आसानी से असलाम अलेकुम, मेरा नाम डॉक्टर यासर बास है और मैं गेस्टरनेशनलोजिस्ट और हेपटरोजिस्ट हूँ, मैं काद्याजम इन्टरनेशनल हॉस्पिटल के लिवर ट्रांस्प्रांट एंट गेस्टरनेशनेट्रोलजी यूनिट में अस अ कंसर्टन काम कर रहा हूँ हार्टस इंटरनेशनल हास्पिटल में भी शाम को बैठता हूँ आज हम बात करेंगे एक आम मैदे की बिमारी इसको एच पाइलोरी इन्फेक्शन कहते हैं आपने अक्सर इसका नाम सुना होगा अपने मौालिज से या आस्परोस में लोगों से एच पाइलोरी क्या है ये एक बैक्टीरिया है एक जरासीम है जो के खुराक या पानी के जरीए से हमारे मैदे में आ जाता है और वहाँ पे वो इन्फेक्शन कर लेता है जो most recent statistics अगर हम देखें तो पाकिस्तान के इस वक्त सत्तर से असी फीसद आबादी को या एच पाइलोरी हो चुका है या इस विप एक्टिव इन्फेक्शन मौजूद है एच पाइलोरी के इन्फेक्शन से क्या अलमात होती है और इसके क्या असरात होते है इस पहाँ हम बात करेंगे इस इन्फेक्शन से basically मैदे में सादालफाज में कहें तो तो तिजाबियत बढ़ जाती है और मैदे में अलसर बनने का ख़द्षा जयादा हो जाता है इतजाबियत की जो अलामात हैं जैसे के मैदे में दर्द होना, मैदा फूलना, सीने में जलन होना, मूँ में कड़वा पानी आना, ये सारे इसके साथ भी होती है अगर इसका इलाज ना किया जाए और इतजाबियत बढ़ती रहे तो मैदे में अलसर भी बन सकते है अगर हम रिसर्च को देखें तो अलसर बनने की सबसे बड़ी वज़ा अच्पाइलोरी ही होती है लेकिन ये वाहिद वज़ा नहीं अलसर की और भी वज़वात हो सकती है इसकी तश्खीस के लिए आम तोर पे तीन से चार किसम के टेस्ट है एक तो खून में एंटी बाडी चेक करना है दूसरा बड़े पिशाब में कुछ टेस्ट करते हैं और तीसरा जो सबसे गोल्ड स्टेंडर्ड और हत्मी है वो एंडोस्कोपी करके और बायापसी करके उसके उपर टेस्ट किये जाते है इन सब टेस्टों के अपने कुछ अचाईयां हैं और कुछ कमियां है जो खून का टेस्ट है वो सिरफ ये शो करता है कि आपको कभी ह-pailuri का इंफेक्शन हुआ था वो ये नहीं साबित करता कि आपको इस वकट भी ह-pailuri का इंफेक्शन है या नहीं जैसे कि मैंने बताया कि 70-80% आबादी इस वक्त हमारी एक्सपोजड है तो इसका मतलब है कि काफी कवी इमकान ये है कि आपकी हैच पारियोरी एंटीबाडी पॉजिटिव आएंगी क्योंकि जिन्देगे में कभी ना कभी आपको इसका इंफेक्शन हुआ होगा सतर से असी पीसे चांस है तो ऐसी सुरतिहाल में ये टेस्ट हमें ये नहीं बताएगा कि इस वक्त इंफेक्शन है या नहीं सिर्फ ये बताएगा कि आपको कभी हुआ था इसलिए पाकिस्तान जैसी सुसाइटी में ये बलड का टेस्ट इतना एहम नहीं है हाँ चुकि आसानी से अवेलेबल है और हर लिबाटरी में हो जाता है तो अक्सर आपको डॉक्टर ये टेस्ट रिकमेंट करेंगे दूसरा जो टेस्ट है जो के पहाने में टेस्ट होता है वो ये शो करता है कि एक्टिव इंफेक्शन है या नहीं तो ये उसकी एक अच्छाई है लेकिन उसकी एक कमी ये है कि अगर आपने पिछले तीन महीनों में कोई भी एंटिवार्टिक या मैदे की दवाई ली है तो हो सकता है कि ये टेस्ट आपका नेगेटिव आए इवन दो जच पालोरी इंफेक्शन मौजूल होगी लगे कि आपके पेट में अलसर का चांच ज्यादा है तो बहतर ये होता है कि अंडुसकोपी करके अंदर से देखा जाए ताकि अलसर की भी बरवक्त तश्खीस हो से के अगर अलसर बहुत बड़ा हो या उससे खून निकलने का खद्शा हो तो उसका भी उसी वक्त इलाज हो जाए अंडुसकोपी की जरीए और साथ ही साथ बायापसीज लेकर ये भी कंफरम कर लिया जाए कि इसमें एच्पाइलोरी है या नहीं एच्पाइलोरी का इलाज करना इसलिए भी जरूरी है कि एक तो अलसर का और तजाबियत का मसला हो गया दूसरा अगर ये साला साला साल तक रहे अंदर और इसका इलाज ना हो तो मैदे के कैंसर का रिस्क भी बढ़ जाता है जब एच्पाइलोरी की तश्खीस हो गई तो फिर इसका इलाज इसके इलाज के लिए दो हफ़ते का एंटी बायाटिक्स का कोर्स किया जाता है इसमें मुख्तलिफ एंटी बायाटिक्स इस्तमाल की जाती है जो के आपके मौलिज के जाती तजर्बे और रिसर्च और लोकल डेटा के मताबिक फैसला किया जाता है साथ ही साथ छे से आठ हफ़ते के लिए मैदे के लिए दवाई दी जाती है ताकि मैदे की तजाबियत और सोज़िश को काबू किया जा सके एक दफा एक कोर्स कर लेने के बाद दो से तीन महीने का वकफा दे के फिर दوبारा टेस्ट किया जाए ताकि ये चार्म किया जाए किếu आया अविठे है या नहीं हज पालूरी के एक और टेस्ट भी होता है जिसको ब्रेथ टेस्ट कहते है वो बहुत कम हस्पतालों में होता है इसलिए उसके मैंने ज्यादा तक्सील नहीं बयान की एचपायलोरी से आप कैसे बच सकते हैं जैसे किसी भी ऐसी बिमारी जो के आपको आब और हवा से होती है जिससे उस से बचाओ के तरीके हैं वही इसके हैं जैसे के खाने से पहले हाद धोना जो भी खा रहे हैं अगर फूट सबजी वगारा तो उसको खूब साफ करके धो के इस्तमाल करना चील के खा लें तो भी ठीक है इसी तरह से जो भी खाना या पीना हो मश्रूब हो उसको प्रॉपर पका के गरम करके तब लिया जाए ताकि अ है कि मेरी बातें आपको समझ आ गई होंगी और अल्ला आपको हर तरह के बिमारी से महफूज रखे अगर खुदाना खौस्ता किसी मैदे या जिगर की बिमारी के लिए आपको मश्रूरा लेना हो तो आप ओला डॉक से अपॉइंट्मेंट लेके मुझ से मश्रूरा ले सकत पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंट्मेंट बुक करें वो भी पेशेंट फीडबाक देखते हुए लाखो लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फाइदा उठाएं और आज ही ओला डॉक एप डाउनलोड करें ओला डॉ किसे